दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज के समय में एडसेंस अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए आपको दो प्रोसेस से गुजरना होता है। एक है आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन और दूसरा है आपका एड्रेस वेरिफिकेशन। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन आप पैन कार्ड द्वारा, जो बहुत सबसे इजी है और मोस्टली लोगों के पास होगा, उसके द्वारा कर सकते हैं। लेकिन एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए आप जानते हैं कि गूगल जो है आपके दिए गए एड्रेस पे पिन भेजता है और उस पिन में जो कोड्स होते हैं, जो पिन होता है, उसको आपको यहाँ पे देना होता है। पिन फिजिकल फॉर्मेट में जो है इंडियन पोस्ट के द्वारा आपको भेजा जाता है। आप दोस्तों जो है अगर पहली बार पिन रिसीव नहीं होता है तो आप दूसरी बार, फिर तीसरी बार यहाँ पे अटैम्प्ट कर सकते हैं, वहाँ से पिन को रीसेंड कर सकते हैं। लेकिन क्या हो अगर तीसरी बार भी आपका पिन रीसेंड नहीं हुआ? पिन ट्रबल शूटर का एक ऑप्शन यहाँ पे होता है, अगर आप जब उसको यूज करते हैं तो उसके बाद जो है आपको एक और मौका मिलता है, आप चाहें तो पिन रिसेंड कर सकते हैं। या अगर मैं अपने केस की बात बताऊं तो मेरे केस में जो है पिन मुझे रिसीव ही नहीं हुआ। इवन मेरे दूसरे भी एडसेंस अकाउंट हैं, लेकिन आज तक मुझे किसी भी एडसेंस अकाउंट के लिए पिन रिसीव ही नहीं हुआ। और ये महिमा है हमारे इंडिया इंडियन पोस्ट की। तो खैर छोड़िए, वो दूसरा मुद्दा है। अब बात करते हैं कि अगर पिन रिसीव नहीं हो रहा है तो हम किस तरीके से अपना एड्रेस वेरिफिकेशन करेंगे। बेसिकली दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं। पहला जो है उसमें आप जो है कोई गवर्नमेंट इशूड आईडी कार्ड डाल सकते हैं और दूसरे ऑप्शन में आप bank statement, electricity bill, telephone bill या फिर रेंट एग्रीमेंट भी डाल सकते हैं, मतलब रेंट की रिसिप्ट भी डाल सकते हैं। कहने का मतलब दोस्तों कि अगर आप किराए के मकान पर रह रहे हैं तो भी आप इजीली एड्रेस वेरिफिकेशन कर सकते हैं, क्योंकि गूगल बस आपके एड्रेस को वेरीफाई करना चाहता है, दैट्स it. तो नमस्कार दोस्तों, मैं नीतीश स्वागत करता हूं आपका Nitish Verma के इस नए वीडियो में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप तीन बार पिन रिसेंड करके थक चुके हैं और पिन आपको इंडियन पोस्ट के द्वारा रिसीव नहीं हुआ है तो किस तरीके से जो है आप एड्रेस वेरिफिकेशन को पूरा करेंगे। तो पूरा वीडियो दिखाने के लिए, और ये लाइव में आपको दिखाने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो दिखाने के लिए और पूरी प्रोसेस को समझाने के लिए अभी मैं ले चलूँगा आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ, जहां मैं आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। यहां दोस्तों आ, मैं अपने आधार के ज़रिए जो है वेरिफिकेशन करूंगा। चाहे तो मैं बैंक स्टेटमेंट का भी यूज कर सकता हूं, लेकिन आधार सबसे अच्छा है और ऑथेंटिक भी है, तो इस प्रोसेस में हम आधार का यूज करेंगे। तो आइए दोस्तों, चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ मैं आ गया हूँ अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और अभी आप देख सकते हैं कि मैं लॉगिन हूँ एक एडसेंस अकाउंट में और बेसिकली ये मेरे वाइफ के नाम से है एडसेंस अकाउंट। और आपको यहाँ मैं वेरिफिकेशन चेक में दिखाऊँ तो वेरिफिकेशन चेक में आप देखेंगे कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन आ, क्या है कि जो पिन है वो पिन मैंने फोर टाइम यहाँ पे अप्लाई किया हुआ था और जो अभी तक मुझे इंडियन पोस्ट के द्वारा रिसीव नहीं हुआ। तो इसके लिए जो है मैंने इनके कस्टमर सपोर्ट टीम से भी बात की थी, तो उन्होंने थोड़ा सा वेट करने के लिए कहा, लेकिन फिर मैंने कुछ दिन वेट किया, फिर दोबारा मैंने जब कांटेक्ट किया तो इन्होंने पिन ट्रबल शूटर यूज़ करने का मुझे सजेशन दिया। तो अभी इस वीडियो में मैं आपको लाइव ये दिखा रहा हूँ, ये कंप्लीट लाइव मैं आपको दिखा रहा हूँ कि हम किस तरीके से पिन ट्रबल शूटर का यूज करेंगे। और ये याद रखिएगा कि जब तक आपका तीन अटैम्प्ट फेल नहीं होता, आई I mean mean, आपको पिन रिसीव नहीं होता, तब तक जो है पिन ट्रबल शूटर में आपको कोई एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं मिलता है। कई बार जो है वो दोबारा से रिसेंड का ऑप्शन दे देते हैं पिन का, या कई बार जो है आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का ऑप्शन देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गई है, अभी एड्रेस वेरिफिकेशन मेरा बाकी है। तो हम खोलते हैं यहाँ पे AdSense pin trouble shooter. Simply आप गूगल में सर्च करेंगे और जो पहला लिंक आएगा उसको आप ओपन कर लेंगे। इसके बाद ये आपसे मेल पूछेगा कि क्या ये आपका कंफर्म ईमेल एड्रेस है, तो आप सिंपली येस पे टाइप करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद जो है ये आपसे पूछता है कि have you received your physical pin mailer, तो आपको पिन नहीं मिला है तो no I have not received my pin, आप यहाँ पे टिक करके कंटिन्यू कर लेंगे। यहाँ पे जैसे ही आप कॉन्टैक्ट फॉर्म ओपन करेंगे, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पर्सनल आइडेंटिफिकेशन पिन यानी जो पिन है वो आपको यहाँ पे देना है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो ऑफिशियल नेम है वो आपको यहाँ पे देना है। उसके बाद जो एडसेंस की पब्लिशर आईडी है वो यहाँ पे आपको देना है। और इसके बाद जो है अटैचमेंट में जो चूज़ फाइल का ऑप्शन आ रहा है सबमिट एंड अटैचमेंट, यहाँ पे आप कोई एक गवर्नमेंट इशूड आईडी कार्ड, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाएँ। आप देख सकते हैं कि कोई भी एक government issue ID card, bank statement, telephone bill या कोई रेंट रिसिप्ट दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो किराए पे रह रहे हैं उनका रेंट रिसिप्ट से भी काम चल जाएगा, क्योंकि बस गूगल आपका एड्रेस वेरीफाई करना चाहता है। तो चलिए सबसे पहले जो है हम यहाँ पे गवर्नमेंट इशूड आईडी देंगे और इसके लिए हमें ज़रूरत होगी आधार की। तो जो है मैंने, आप देख सकते हैं कि आधार की फ़ोटो खींच के मैंने अपने व्हाट्सएप पे डाल लिया है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा दोस्तों कि जब आप फाइल डाउनलोड कर लें तो फाइल को एक बार से रीनेम ज़रूर कर दें, ताकि उसमें जो फ्रंट है और बैक है वो आप मेंशन कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे अपने डाउनलोड्स में जा रहा हूँ जहाँ मैंने फ़ाइल रखा हुआ है। ओके, और मैं इसको यहाँ से रीनेम कर देता हूँ। तो ये फ़ोटो लगी हुई है, तो यानी ये हो गया फ्रंट। तो यहाँ हम इसको रीनेम कर देंगे। तो मैं यहाँ लिखता हूँ आधार फ्रंट, ओके, और यहाँ हम लिखेंगे रीनेम करके आधार बैक। ओके, चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे फाइल्स अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है, तो हम आते हैं फिर से यहाँ पे, देन हम चूज फाइल्स पे जाएंगे और यहाँ पे हमने आधार फ्रंट आधार बैक करके दो फाइल्स बनाई हुई हैं। फ़ोटो दोस्तों क्लियर विजिबल होना चाहिए, एड्रेस सेम होना चाहिए, जिस पे, जो एड्रेस आधार पे है सेम वही एड्रेस यहाँ पे होना चाहिए। तो हम यहाँ पे इसको ओपन कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि आधार जो है हमारा फाइल अटैच्ड हो गया है। अब हम यहाँ पे जो ऑफिशियल नेम है वो ऑफिशियल नेम यहाँ से एंटर कर देंगे। तो ऑफिशियल नेम जो है एक बार आप अपना आधार से जो है एक बार चेक कर लीजिए, क्योंकि स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे ऑफिशियल नेम डाल दिया है। अब है कि भैया पब्लिशर आईडी कहाँ से मिलेगा, तो देन आप अपने एडसेंस में वापस जाएंगे और यहीं से आपको पब्लिशर आईडी मिल जाएगी। आप जाएंगे अकाउंट में और अकाउंट पेज हमारा ओपन हो रहा है और ये देखिए यहाँ पे आपको आपकी पब्लिशर आईडी मिल जाती है। सिंपली आप पब्लिशर आईडी को कॉपी कीजिएगा, नीचे कस्टमर आईडी है उसको कॉपी नहीं करना है। देन पब्लिशर आईडी को हम यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद जो है दोस्तों अब जो है हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। वो मेल भी मैं आपको चेक कराऊंगा। तो यहाँ पे जो लिखा है this form has been submitted to AdSense support, we will try back within 24 hour. तो 24 आवर का समय इन्होंने मांगा है और हालांकि जो है कई बार 48 आवर्स तक के अंदर भी रिप्लाई आ जाता है। तो चलिए हम एक बार मेल देख चेक कर लेते हैं कि मेल पे कोई हमें नोटिफिकेशन दी गई है या नहीं। और यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है, पहले ही इन्होंने दिया हुआ है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारे जो है सपोर्ट ऑप्शंस कम हो गए हैं, तो इसलिए इसका डिले, इसमें डिले भी हो सकता है। और यहाँ पे इन्होंने दिया है hello, thank you for contacting the AdSense support team और specialist investigating your issue and we will reply as soon as possible. Our team makes every effort to reply within 2 business day, Monday through Friday. Sometimes we will get a little busier than usual. तो ठीक है, तो वेट कर लेते हैं और जैसे ही हमारे पास रिप्लाई आएगा उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो आपको बना के अपडेट कर दूंगा। एडसेंस सपोर्ट टीम से जो है बस अब हमें वेट करना है कि कब तक जो है इसका रिप्लाई आता है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। धन्यवाद।